नमस्कार दोस्तों, TradeClue की Live Index Analysis वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए देखते हैं और प्लान करते हैं nifty banknifty में आ, कौन से लोकेशंस पे ट्रेड लिए जा सकते हैं। तो निफ्टी जैसे कि आप देख सकते हो कि गैप अप ओपन हुआ है। अब एक चीज याद रखिए, कभी भी एक बड़ी रैली होने के बाद अगर गैप अप ओपन हो रहा है तो यस डेफिनेटली कंसर्निंग है, क्योंकि ऑलरेडी अगर कोई बाय करके गया है तो क्या करेंगे बेसिकली ये लोग यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग करने की कोशिश करेंगे। तो आइडियली सबसे बेस्ट तरीका ये होता है इतनी बड़ी रैली के बाद एक पुल बैक आना, वो पुल बैक जब आएगा और पुल बैक के बाद यहाँ मार्केट कंसोलिडेट करेगा, फिर हम एक अपसाइड के लिए ट्रेड ले सकते हैं। अगर ये भागते मार्केट में अगर आप ऑप्शन लोगे और फटाक से नीचे आ गया रिवर्सल लेके, तो प्रॉब्लम में आप फंस जाओगे। तो आइडियली ये हमारा आफ्टरनून ब्रेकआउट लेवल था, एक बार हम यहाँ मार्क कर लेते हैं। यहाँ पर ग्रीन डॉट्स भी आए और येस्टरडेज क्लोज भी है। सो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल हमें वॉच करना है और इसके अलावा हमें ये एक इंपॉर्टेंट लेवल, क्यों ये लेवल इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ था कल का, कल आफ्टरनून का ब्रेकआउट, और ये येस्टरडेज क्लोज है। तो हो सकता है यहाँ पर आता है, यहाँ पर एक साइडवेज मार्केट चला जाता है फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स के लिए, या हैमर कैंडल बना देता है और फिर एक अपसाइड रैली आएगी जो हमें फिर से लेके जाएगी डेली रेजिस्टेंस के पास, राइट। और यहाँ नहीं वेट, यहाँ नहीं रुकता, यहाँ पर हॉल्ट नहीं करता, फिर नीचे आता है, तो ये तो सबसे बेस्ट लोकेशन ही है आपके लिए ट्रेड करने के लिए। अब अगर आप बोलोगे कि ये ऐसे ही चला जाएगा तो ये एक चीज याद रखिए, यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में देख लीजिए रेड बॉक्स है, डेली रेजिस्टेंस है, तो यस डेफिनेटली यहाँ से निकलना इसके लिए मुश्किल है। तो आज मोस्टली क्योंकि इतनी बड़ी रैली हुई है तो हो सकता है एक ट्रेडिंग रेंज डे हो सकता है। ट्रेडिंग रेंज डे यानी क्या, एक एंड की तरफ जाएगा मार्केट, वहाँ से फिर से नीचे गिर जाएगा, फिर एक एंड से वापस दूसरी एंड की तरफ जाएगा। हो सकता है आज एक ट्रेडिंग रेंज डे हमें देखने मिल सकता है। banknifty देखते हैं, banknifty का क्या हाल है। तो banknifty में ये जो लेवल है ये बहुत जरूरी लेवल है क्योंकि दो रेड बॉक्सेस है और डेली रेजिस्टेंस है, नीचे ग्रीन डॉट्स आ चुके हैं। अगर यहाँ पर ये कंसोलिडेट कर देता है मिनिमम वन आवर के लिए, टू आवर्स के लिए, हो सकता है फर्स्ट सेशन भी ये टाइम वेस्ट कर दे इसी जोन के बीच में, और इसी जोन में हमें ट्रेड नहीं लेना है, हम रैदर वेट करेंगे कि ये एक अच्छा कंसोलिडेशन यहाँ बनाए। क्योंकि देखिए एक चीज आपको समझनी होगी, आपको एक सक्सेसफुल ऑप्शन बायर बनना है तो आपको कभी भी वेट करना होगा आपके सेटअप के लिए। अगर आप वेट नहीं करोगे और ऐसे ही बीच में ही उड़ते तीर पकड़ने की कोशिश करोगे तो डेफिनेटली एक ना एक दिन आपका लॉस बड़ा हो सकता है। तो यहाँ पर वेट करेंगे हम, ये कंसोलिडेशन करने दीजिए, कंसोलिडेशन के बाद निकलेगा तो यस, क्योंकि आज वेनसडे भी है, वेनसडे फर्स्ट सेशन हो सकता है साइडवेज चला जा सकता है, और फिर फर्स्ट सेशन साइडवेज अगर चला जाता है फिर सेकंड सेशन में एक अच्छा खासा एक मूव आने की संभावना है। फिन निफ्टी देख लेते हैं, फिन निफ्टी क्या कर रहा है। तो फिन निफ्टी में यस डेफिनेटली यहाँ पर पंद्रह मिनट की कैंडल लगा लेते हैं, पंद्रह मिनट पे वही हाल है, फिर से फिन निफ्टी अपने रेजिस्टेंस के पास गया है। सो ये जो लेवल है ये रेजिस्टेंस लेवल है, अप साइड में मंथली रेजिस्टेंस भी है। तो यहाँ पर हमें अब क्या करना होगा, वेट करना होगा कि ये कंसोलिडेट करे इस जोन में। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा चार्ट बड़ा कर लेते हैं।
यहाँ पर हम वेट कर सकते हैं, ये इस जोन में यहाँ पर भी ग्रीन डॉट्स आए तो एक बहुत पॉजिटिव साइन है, अच्छी बात है। और अगर यहाँ कंसोलिडेट करके फिर निकलता है तो एक अपसाइड का ट्रेड बनता है, अगर नहीं यही कंसोलिडेशन अगर डाउन साइड में ही ब्रेक डाउन होता है तो ग्रीन डॉट्स अगर रिवर्स हो जाते हैं तो यस डेफिनेटली एक फॉल भी बड़ा आने की संभावना है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। <clears throat>